हेलो एब्रिवन वेलकम टू दा अल्पना वाइब तो आज आप लोग मेरे साथ चलिए नेचर से मिलने को यह है मेरा गार्डन सबसे पहले तो आप यह मीठी से आवाज सुनिए यह है कोयल की आवाज तो अलग अलग चिनिया की आवाज आपको सुनाई दे रही होगी और यह है मेरा मक्य के पेड़ तो मैं आज ही यह सुवे सुवे चाई परने के लिए बैठी थी तो मक्य के पेड़ के उपर से दो तोते इसकी बालियों से खेल रहे थे तो आप भी देखे ही तो यह मेरा तो बिलकुल मेडिटेशन हो गया आज सुवे सुवे मेरा सारा ध्यान इन पही लग्या और मन भहुत खुश हो जाता है प्रकरती को देखते वे इति गर्मी के दिनों में हरी भरी प्रकरती देख करके तो थंड़क का एहसास अपने आप ही होने लगता है यह देखे यह तोते यह जो मेरे मक्य के पेड़ों पे जो बालिया लगी हुई है उनसे खेल द्वे बिरे आपस में लड़ाई भी कर रहे हैं प्यार भी कर रहें तो मैं इन्ही को देखती रही तोतों को प्रकर्ती तो अपने आप में खुदी एक मेडिशन है तो इंसान का जो यह आज़कल हम वीडिएयो लगा करके मेडिटेशन करते हैं तो यह नाच्य नेशूरल म कि आवाज आ रही है और यह मैंने तोटों पर ध्यान लगाया तो तोटों के उपर ही मेडिटेशन हो गया यह देखिए आज का तो पूरा पूरा आज का सुभे का टाइम तोटों के पीछे इनके उपर ही लग गया कितने अच्छे से यह जो इसने मक्के की बाली तोड़ी है ह जो भी अपने को नेचर से जोड लेता है उसे जो आज कल यह बिमारी चलिए डिप्रेशन वो कभी नहीं होगा जो मेरी एज के जैसे लोग है 58 59 उनको कभी अकेला पन का एहसास नहीं होगा कि नेचर में उनका ऐसा दिल लग जाएगा कितने प्यार से खा रहा है इतने आरा तोड रहा है एक बाली तोड के यह अपने साथ ले गिया थैंक यू फर वाचिंग बाई फ्रेंड्स हेव नाइस डे